Hello everyone, welcome back to another video. I hope सब कुछ बढ़िया चल रहा हो आप सबकी ज़िंदगी में। एंड आज आपके सामने खड़ी है ऑल न्यू scorpio n, जो कि mahindra ने अभी रिसेंटली ही लॉन्च करी है। इससे पहले ना आपने मेरे चैनल पे ना scorpio n की एक वीडियो देखी होगी जिसमें मैंने कवर करी है Z8L लग्जरी। ये भी Z8L लग्जरी है, बट भाई जो ट्विस्ट है ना वो ये है कि ये है आपकी फोर बाई फोर। जी हाँ, ये है scorpio n का फोर बाई फोर वाला वेरिएंट जिसे mahindra कहता है फोर एक्सप्लोर। एंड अंदर से मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है automatic variant and four by four है तो ये डीजल में ही आती है। एंड ये फोर बाई फोर का पूरा सिस्टम मिल जाता है इधर, बट इसकी हम बात ना बाद में करेंगे। फिलहाल तो यार सामने से बात करें ना, इधर आपको मिल जाता है mahindra का ऑल न्यू लोगो, नीचे आपको मिल जाता है फ्रंट कैमरा। मतलब कि इसमें ना 360 कैमरा तो mahindra नहीं प्रोवाइड करती है, but yes front camera and rear camera mahindra provide करती है। एंड ना फ्रंट सेंसर भी मिल जाते हैं इसमें, बट दो फ्रंट सेंसर आपको इसमें मिलेंगे, एक दो। ग्रिल की बात करें, ग्रिल बहुत ही अमेजिंग लगती है, खासकर जब से नया लोगो आया ना, जब से ना mahindra की कार ना अलग ही प्रीमियम सी लगती है। और क्रोम ट्रीटमेंट आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा यूज करा गया है, इधर ऊपर भी करा गया है, अगर नीचे इधर भी कर देते ना तो और अच्छी लगती। बट अब बात करते हैं हेडलाइट यूनिट की। प्रॉपर इसमें आपको ना एलईडी सेटअप मिल जाता है एंड नीचे आपको फॉग लाइट्स मिल जाती है। एंड डीआरएल्स ना इधर नहीं है, इधर आपको डीआरएल्स मिलती हैं एंड इधर आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं। उसके अलावा नीचे की साइड आपको स्किड प्लेट्स मिल जाती हैं। एंड ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें ना, scorpio n में ना आपको मिलती है भाई 187 mm की ग्राउंड क्लियरेंस, जो कि भाई अमेजिंग है। अगर इससे ज़्यादा होती ना फिर वो ये थार वाला हाल हो जाता, झूलती कार। अभी तो ना इसमें देखा जाए ना इतना ना बॉडी रोल आपको फील नहीं होता है। एंड एयर वेंट्स की बात करना है, देखना वर्किंग है, बंद नहीं है। उसके अलावा तो अब कार के भाई साइड में चलते हैं एंड सबसे पहले बात करते हैं टायर साइज की। एमआरएफ के ना इसमें आपको टायर मिल जाते हैं और ये जैसे ऑटोमेटिक वेरिएंट है Z8L लग्जरी का, तो इसमें ना आपको 18 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। एंड टायर साइज की बात करूँ ना 255 R18 है। अगर ये टॉप मॉडल ही मैनुअल में होता तो ना आपको 17 इंच के अलॉय व्हील्स मिलते, जो कि ना थोड़ी गलत बात है भाई। टॉप मॉडल में ना 18 ही देने चाहिए थे। मतलब मुझे ये नहीं <laughs> समझ आया कि ऑटोमेटिक में ही क्यों 18 दे रहे हैं, ठीक है जी। उसके अलावा अलॉय व्हील्स आप देख सकते हैं, डायमंड कट इसमें आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। बट यार बात वही है, कार देखना कितनी ही ह्यूज लगती है। और ब्लैक कलर में तो भाई मतलब मेरा तो फेवरेट कलर है ब्लैक, अमेजिंग लगती है, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग। एंड एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, इसकी ना क्लैडिंग देखो भाई कितनी मिनिमल है। अगर ज़्यादा क्लैडिंग होती ना तो कार अच्छी नहीं लगती। जैसे अभी ऑल न्यू ब्रेजा में आपने देखा ही होगा क्लैडिंग का उन्होंने क्या हाल करा है, क्योंकि ना ये सफ़ेद बढ़ने लग जाती है। एंड क्लैडिंग आप देख सकते हैं इधर से ना ये जा रही है जा रही है। अब ना मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ भाई, अगर आप व्हाइट वाली scorpio n देखोगे ना, टॉप मॉडल भी चाहे, उसमें ना ये चीज़ ना आपको अलग से चमकेगी जो एक क्लैडिंग सी हो रखी है। बट ब्लैक में ना ऐसा ये पता नहीं चल रही। अगर अभी इधर व्हाइट वाली होती ना इतनी ऑड लगती ना यही चीज़। ओआरवीएम्स की बात करें, ह्यूज से इसमें आपको ओआरवीएम्स मिल जाते हैं, इधर आपको इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। डोर हैंडल्स ना बॉडी कलर ही मिलते हैं, बट स्टिल ये ऊपर ना क्रोम ट्रीटमेंट आपको मिल जाता है। रिक्वेस्ट सेंसर आपको दोनों साइड इसमें मिल जाते हैं। एंड रिक्वेस्ट सेंसर की बात हो ही रही है, मैं आपको ना एक बार की भी दिखा देता हूँ भाई। ऐसी कुछ है scorpio n की की, मतलब की तो यार इनको चेंज करनी चाहिए थी, बट वही बात है की वगैरह चेंज नहीं करते हैं। एक्सयूवी में भी यही हाल है, इसमें भी यही हाल है। एंड इधर से भी आप देख सकते हो क्रोम का ट्रीटमेंट ना इधर से शुरू हो के ऊपर तक जाता है, जो कि भाई बहुत ही अमेजिंग लगता है। एंड अब आ जाते हैं हम पीछे की साइड। पीछे की साइड भाई इसकी मोस्ट कंट्रोवर्शियल चीज़ रियर लुक की बात करें ना, रियर लुक ना मुझे तो ऐसे ना ओके ओके लगती है, मतलब इतनी खास तो मैं भी यही कहूँगा कि भाई नहीं लगती है। ऐसी कुछ है टेल लाइट्स भाई, एलईडी सेटअप मिल जाता है इसमें आपको। बट एक चीज़ आपने नोट करी, जैसे ना एक्स यू सेवन हंड्रेड में ए एक्स सेवन ऐसे ऐसे वेरियंट्स ना इधर लिखे होते हैं, बट इसमें भाई जेड एट वगैरह कुछ नहीं लिखा है। बट ये अच्छी चीज़ करी है कि भाई ये फोर बाई फोर की बैजिंग दे दी है। जैसे एक्स यू सेवन हंड्रेड में ऑल व्हील ड्राइव की बैजिंग नहीं मिलती ना, इसमें चलो फोर बाई फोर की बैजिंग तो मिल जाती है। उसमें मॉडल्स की बैजिंग है, इसमें मॉडल्स की बैजिंग नहीं है। उसमें ऑल व्हील ड्राइव की बैजिंग नहीं है, इसमें फोर बाई फोर की बैजिंग दे रखी है। मतलब कि क्या ही कहने। और एक चीज मैं आपको दिखाता हूँ, जूम मारता हूँ, देखो ऐसा लग रहा है बाद में पेस्टिंग करी है भाई, भूल गए थे करना। <laughs> मुझे जो ऐसा लग रहा है देखो गम गम सी लग रखी है, बट ये सब छोड़ते हैं। इधर आप देख सकते हैं scorpio n की बैजिंग, इधर भी थोड़ा वैसे ही लग रहा है गम गम सी, चलो मिट्टी चिपक गई होगी। जो एन लिखा होता है ना भाई ये लाल कलर में, ये बहुत ज्यादा यूनिक लगता है। एंड ऊपर आपको मिल जाता है डिफॉगर, इधर आपको मिल जाता है रियर वाइपर। एंड पीछे की साइड ना कोई क्रोम ट्रीटमेंट ऐसे यूज नहीं करा गया, जैसे ज्यादातर कंपनीज ना इधर क्रोम ट्रीटमेंट यूज करती है। इधर mahindra का लोगो, इधर आपको रिवर्स कैमरा मिल जाता है। एंड नीचे ना आपको एक दो तीन चार यानी कि चार पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। एंड इधर भी आप देख सकते हैं स्किड प्लेट यूज करी है। मैं क्रोम की बात कर रहा था भाई, इधर क्रोम यूज करा गया। नीचे आप देख सकते हैं स्टेपनी है। फिलहाल तो ना पीछे खड़ा ही हूँ मैं, तो टेल गेट आपको खोल के दिखा देता हूँ भाई। हाइड्रोलिक इसमें आपको ये मिल जाता है। एंड जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है ना इस कार में भाई, जो ये सीट्स है ना ये फ्रंट में ही फोल्ड होंगी, ठीक है जी, ऐसे करके फ्रंट में जाएंगी ये ऐसे। बट वही बात है, अगर साइड में फोल्ड होती है ना तो बूट स्पेस ज़्यादा होता। अब आप बूट स्पेस देख लो खुद ही, इतना सा रह जाता है। मतलब कि जो डिसएडवांटेज है ना वो इसका यही है कि बूट स्पेस वगैरह ना इसमें कम आपको मिलेगा। एंड उसके अलावा तो ना थर्ड रो की बात करूँ ना, थर्ड रो में आपको ना एसी वेंट्स वगैरह भाई नहीं मिलते हैं, आप देख सकते हैं एसी वेंट्स मिसिंग है। बट ट्वेल्व वॉट का सॉकेट मिल जाता है, अगर आपको इन्फ्लेटर वगैरह लगाना हो तो आपको ईजी हो जाएगा। फिलहाल तो आगे की बात हम बाद में करेंगे, अभी मैं करता हूँ इसका टेल गेट बंद। भाई हाइड्रोलिक्स दिए हैं, पहले वाली scorpio में ना हाइड्रोलिक्स नहीं थे, फिलहाल तो ना बंद करता हूँ। एंड फिट एंड फिनिश की बात करें ना, एक चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखना वाइट वाइट कैसा, मतलब कि अंदर ऐसा लग रहा है पेंट उतरा हुआ है। और भी मतलब कि गैप्स ना आपको दिखेंगे, जैसे इसका देख लो क्लैडिंग के गैप। बट वही है भाई mahindra है, फिट एंड फिनिश ना थोड़ी इनकी ऐसी होती है। मेरे पास ना थार है, उसमें भी ना मुझे इतनी चीज़ें नोट होती हैं कि भाई फिट एंड फिनिश ना थोड़ी इंप्रूव होनी चाहिए थी, बट वही बात है कि ज़्यादा हम एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। अब ना कार के अंदर चलते हैं, बट ऊपर से मैं आपको दिखा देता हूँ भाई, आपको ना रूफ रेल्स मिल जाती है एंड सनरूफ भी आप देख सकते हैं। पीछे ना आपको शार्क फिन एंटीना भी मिल जाता है। एक तो ऊपर से शूट करना भी इतना औखा है ना भाई, क्योंकि कार इतनी लंबी है यार, एक बार देखना। मतलब कि ना यार mahindra क्लेम करता है कि हाइट एंड विड्थ में ना ये फॉर्च्यूनर एंड इंडेवर से भी ना आगे निकल जाती है। एंड भाई सही में भाई प्रैक्टिकल लाइफ में भी मैं देख रहा हूँ ना भाई, बहुत ही ऊंची कार है। एंड आगे से आप बोनेट भी देख ही सकते हैं कितना ही ह्यूज लगता है भाई। फिलहाल तो कार के अंदर चलते हैं, कार अनलॉक ही है, खोला है डोर। और जैसे कि मैंने आपको बताया टॉप मॉडल है, इसलिए आपको सॉफ्ट टच मटेरियल मिल जाता है। कॉफी ब्लैक इसका इंटीरियर है। एंड ये वाला पैनल ना आपको पियानो ब्लैक फिनिश में मिल जाता है। इधर वही सारे कंट्रोल्स हैं भाई, विंडो अप डाउन करने वाले, ओ आर वी एम्स वगैरह एडजस्ट करने के लिए। फिलहाल तो हम कार के यार अंदर चलते हैं एंड डोर को एक बार हम बंद करते हैं।
भाई इसके डोर इतने हैवी है ना, पहले वाली scorpio को जीरो स्टार है ना, इसको तो फाइव स्टार से भी ज्यादा ही ना मिल जाए। एंड ये देखो एनिमेशन कितनी ही जबरदस्त बनी आती है। फिलहाल तो ना एक बार मैं कार को स्टार्ट कर लेता हूँ। भाई इसका डीजल इंजन ना इतना ज्यादा रिफाइंड है ना, मतलब क्या ही बात है। और जो एम स्टेलियन है वो तो इससे ज्यादा रिफाइंड है। बट अब इंजन स्पेसिफिकेशन की बात कर लेना, इसमें आपको मिल जाती है 173 bhp with 400 newton metre of torque. लाजवाब पावर है, ऊपर से है फोर बाय फोर। मतलब कि यार इंजन इतना ज्यादा पावरफुल है ना। और मैं आपको एक चीज बताता हूँ, मैं ना दोनों चला रखे हैं, डीजल भी पेट्रोल भी। अगर आप पेट्रोल का डीजल चलाओगे ना, आपको ऐसा लगेगा भाई क्या चला रहा हूँ मैं, पावर ही नहीं है। जिसका पेट्रोल इंजन है ना यार, जो इसकी पावर है लाजवाब। बट वही बात है, माइलेज इसकी कम होएगी होएगी। बट अब हम ये सब छोड़ते हैं, अब इंटीरियर क्वालिटी की बात करें ना भाई, बहुत ही अच्छा आपको प्रीमियम इंटीरियर दिखेगा। सॉफ्ट टच बहुत अच्छा खासा यूज करा गया, ऊपर हार्ड प्लास्टिक भी है। एंड अब बात करते हैं स्टीयरिंग व्हील की। ऐसा कुछ आपको स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। ये नया लोगो ना चार चांद लगा देते हैं। इधर से आप Infotainment Screen कंट्रोल कर सकते हैं, इधर आपको क्रूज कंट्रोल मिल जाता है। एंड जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें ना, बीच में आपको एमआईडी मिल जाती है, वो आप इधर से कंट्रोल कर सकते हैं। इधर से आप पार्किंग सेंसर बंद कर सकते हैं फ्रंट वाले। एसी वेंट्स की बात करें भाई, डिटेल देख रहे हो जो क्रोम का यूज करा गया है, इधर ब्लैक का, मतलब कि यार एक नंबर लगता है टॉप मॉडल तो अंदर से। जो नीचे वाले वेरियंट्स है ना, उसमें तो ऑब्वियसली बात है कुछ ना कुछ चेंजेस होंगे, बट जो प्रीमियमनेस है ना इस कार की भाई, नेक्स्ट लेवल है। आठ इंच का ना इसमें आपको Infotainment Screen मिल जाती है with Apple CarPlay and Android Auto, जिसमें mahindra वही कर रही है कि भाई एप्पल कारप्ले ना कमिंग सून है। एड्रोनॉक्स इसमें आपको मिल जाता है एक्सयू सेवन हंड्रेड की तरह, एलेक्सा इसमें आपको मिल जाती है। एंड इधर आपको मिल जाता है ऑटोमेटिक एसी जो कि है ड्यूल जोन। इधर आप देख सकते हैं ड्यूल जोन, इसमें आपको एसी मिल जाता है। उसके अलावा नीचे वायरलेस चार्जर मिल जाता है। ये है automatic variant P R N D. इधर करेंगे मैनुअल, इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक वगैरह आपको नहीं मिलती है भाई, मैनुअल हैंड ब्रेक मिलती है। इधर आपको ना आर्मरेस्ट भी मिल जाता है जो कि स्लाइडिंग नहीं है, एंड ऐसे ना इतनी स्पेस भी नहीं है। बट जो क्वालिटी है ना यार, बहुत ही प्रीमियम फील होती है। मतलब कि सीट्स की भी आप क्वालिटी देखोगे ना, जो लेदर सीट्स हैं बहुत ही ज्यादा प्रीमियम फील होती है। इधर जो पियानो ब्लैक फिनिश है, ये आप सिल्वर ट्रीटमेंट देख सकते हैं, मतलब कि बहुत ही अमेजिंग अंदर से आपको कार लगेगी। एंड ये देखो छोटी सी scorpio की बैजिंग। एंड इसमें ना आपको सोनी के स्पीकर मिल जाते हैं ग्यारह, जैसे एक्सयू सेवन हंड्रेड में आते हैं। बट अब ना मेन बात करते हैं भाई, ये है इसकी मेन अट्रैक्शन जो ये वेरिएंट है ना, four wheel low, four wheel high, and इधर से माउंटेन्स, स्नो, ये पता नहीं भाई मतलब कि सैंड मड वगैरह ऐसे ही होते हैं, ठीक है। अब इन्होंने मेंशन नहीं कर रखा। अभी ना देखो जैसे माउंटेन पे लग रखा है, ठीक है, इधर देखो माउंटेन बना आ रहा है। अब ना मैं ये कर दूंगा स्नो में, अब ये लग चुका है स्नो में, तो इधर देखो स्नो आ चुका है। फोर व्हील हाई भी ना अपने आप लग चुका है। चलो अभी मैं इसे बंद करता हूँ, हो गया भाई, हो गया, ठीक है। अब ना मैं नेक्स्ट मोड पे लगाता हूँ इसे, अब देखते हैं क्या लिखा आएगा। ये नेक्स्ट मोड पे लग चुका है, ये देखो shift to four wheel high to engage explore mode, ठीक है। अब ये मतलब कि हाँ देख लो थोड़ा लैग तो हो रहा है, mud rut mode activated. And जैसे मैं मोड चेंज कर रहा हूँ ना भाई, जो अलग मोड लगा रहा हूँ, तो ना फोर व्हील हाई ना अपने आप इंगेज हो रहा है, मतलब कि ये सेट कर रखा है mahindra ने पीछे से ही। अभी नेक्स्ट मोड पे लगाता हूँ मैं, इसका नाम देखते हैं क्या लिखा है। एंड ये है सैंड मोड, ये देखा आपने सैंड मोड एक्टिवेटेड लिखा आया। और ये फोर व्हील हाई से ना हट नहीं रहा है, अगर मैं हटाऊंगा ना फिर तो हट जाएगा। एंड अब देखो जैसे मैंने हटाया ना, ये वार्निंग आ गई, shift to four wheel high to engage four explore mode. And four wheel high four wheel low की बात हो रही है, इधर से आपकी फोर व्हील लो लग जाएगा। अब मैंने इसे प्रेस करा, ये देखो इधर भी लिखा गया to enter exit four wheel drive start stop शिफ्ट इनटू पी और एन। ओके, एन में गया मैं, नॉर्मल मोड एक्टिवेटेड हो गया, फोर व्हील ड्राइव लो लिखा आ रहा है। अब मैं प्रेस करता हूँ फोर व्हील हाई, पहले था फोर व्हील लो, ठीक है। अभी देखो फोर व्हील ड्राइव लो लिखा आ रहा है। अब मैंने हाई का बटन प्रेस करा, अब ये हाई का आ गया इधर। मतलब कि थोड़े सेकंड्स ना लेट रिस्पॉन्ड तो करता ही है ये। मतलब कि ना mahindra ने कुछ ऐसी ट्यूनिंग कर रखी है कि अगर मैं मोड वगैरह चेंज करूँगा ना तो ना फोर व्हील हाई पे लग जाएगा। और उन्हें भी पता है भाई फोर व्हील लो पे तो तभी लगता है जब ज्यादा ही कार मतलब कहीं पे फंस जाए और टॉर्क की ना हमें ज्यादा ही जरूरत हो, तब लगता है फोर व्हील लो पे। इसलिए फोर व्हील लो पे तो ना हमें खुद ही सेट करना पड़ता है। बट येस अगर आप मोड वगैरह चेंज करोगे, जो अभी तक मैंने नोट करा भाई, तो आपका ना फोर व्हील हाई पे तो लग जाएगा। एंड जब फोर व्हील हाई पे लगता है ना, मतलब कि फोर बाई फोर पे लगता है ना भाई, इधर ये ऐसा साइन बना आ जाता है। एंड जो ये वाला वेरिएंट है ना, मैं आपको बता दूं भाई, बहुत ही लेट आपको मिलेगा। जो प्रायोरिटी पे रखेंगे ना, ये जेड एट लग्जरी रखेंगे, बट फोर बाई टू, जैसे आपको होता है एक्स यू सेवन हंड्रेड में क्या हुआ था, ऑल व्हील ड्राइव वाला वेरिएंट कितना ही लेट आपको मिला था, तो इसमें भी यही कुछ होने वाला है। बट अभी चलते हैं हम पीछे की साइड। कमेंट सेक्शन में जरूर बताना भाई ये आपको सिस्टम इसका कैसा लगा। मतलब कि ना मुझे प्रीमियम तो बहुत लग रहा है, बट मुझे ये देखना है जो इसके लोअर वेरिएंट्स होंगे, जैसे जेड सिक्स होएगा उसमें ऐसा ही देंगे फोर बाई फोर का, या फिर इधर वो स्विच सा देंगे, या फिर एक गियर लीवर सा देंगे, वो देखने वाली बात होएगी। ये तो चलो टॉप मॉडल है, इसलिए ना इसमें टेरेन मोड्स वगैरह भी दिए गए हैं। बट जो मुझे लग रहा है जो इसके नीचे वाले वेरिएंट्स होंगे ना, उसमें टेरेन मोड्स नहीं देंगे। एंड फिट एंड फिनिश की बात करें ना, अंदर से फिट एंड फिनिश ना आपको बढ़िया लगेगी। थोड़ा बहुत आपको लग सकता है कि भाई गैप से हैं, जैसे इधर देखो ये वाले हो गए, इधर हो गया, समझ रहे हो, ये देखो। बट वो ये ज़्यादा हम एक्सपेक्ट नहीं करेंगे भाई। जो mahindra ने कार बनाई है ना, एक नंबर बनाई है। और हाँ जी, ऊपर सनरूफ रहेगी आपकी, इसमें आपको इलेक्ट्रिक सनरूफ भी मिल जाती है। एंड ऊपर आपको हेलोजन बल्ब्स नहीं मिलते हैं, जो कि अच्छी बात है। एलईडी सेटअप इसमें आपको पूरा मिल जाता है। फिलहाल तो ना हम पीछे चलते हैं एंड पीछे से ना रियर स्पेस देखते हैं कार का कैसा है कैसा नहीं। इसमें ना कैप्टन सीट्स वाला वेरिएंट भी आता है, बट ये बेंच सीट्स ही हैं। एक बार हम इसमें बैठ जाते हैं, जो कि भाई कंफर्टेबल तो है, बहुत ही कंफर्टेबल है। मतलब कि यार अच्छी खासी स्पेस है, रिक्लाइन एंगल भी बढ़िया है। बट ना एक डिसएडवांटेज बताऊं, ये ना स्लाइड नहीं होती है भाई पीछे, ये डिसएडवांटेज है इसमें। एंड इधर आपको रियर एसी वेंट्स मिल जाते हैं, इधर से आप कंट्रोल कर सकते हैं, सी टाइप सॉकेट भी मिल जाता है। एंड पीछे से ना कुछ ऐसा लुक आता है डैशबोर्ड का, मतलब लग रहा है यार ये mahindra की कार है, कितनी ही प्रीमियम लग रही है भाई कार। बट जो आई आर वी एम है ना, ये अभी भी मैनुअली है भाई, ऑटोमेटिक आई आर वी एम अभी इसमें नहीं दिए गए हैं। एंड ऊपर भी ना एलईडी लाइट्स इसमें आपको मिलती हैं। बट एक डिसएडवांटेज मैं आपको बताता हूँ, जो इसका आर्मरेस्ट है ना, इसे मैं नीचे करता हूँ, इसमें ना आप देखना कप होल्डर्स कहाँ पे प्लेस है भाई, देख रहे हो बीच में प्लेस है। अगर आप ऐसे आर्म रखोगे ना तो कप होल्डर के ऊपर रखी जाएगी, इतना कंफर्ट लेवल ना इसमें आपको नहीं मिलेगा। अभी तो चलो ये लग रखी है पन्नियाँ सी, इसलिए मैं आपको पूरा दिखा नहीं रहा हूँ, क्योंकि भाई ये है स्टॉक यार्ड की कार। बट उसके अलावा थर्ड रो की बात करें भाई, थर्ड रो में ना ना के बराबर आपको इसमें स्पेस मिलेगी, ना कोई रियर एसी वेंट्स वगैरह मिलेंगे। तो थर्ड रो तो ना एक तरह से मेरे अकॉर्डिंग तो बिल्कुल ही अच्छी नहीं है। फिलहाल तो यार कार के बाहर चलते हैं। एंड यार अगर अभी तक आप इस वीडियो में बने हुए हैं ना, तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को SUBSCRIBE जरूर करना। एंड यस, मैं फ्यूल टैंक का आपको बताना भूल गया था, इसमें ना आपको 57 लीटर्स का ना फ्यूल टैंक मिल जाता है। एंड यार देख सकते हैं एड्रीनॉक्स। एंड अकॉर्डिंग टू मी तो यार mahindra ने ना जो ये प्रोडक्ट डिलीवर करा है ना, एक नंबर प्रोडक्ट है। मतलब कि इस प्राइस रेंज में जो ये प्रोडक्ट आ रहा है ना यार, टॉप नॉच है। आई नो भाई ये पच्चीस हज़ार बुकिंग के बाद ये प्राइस बढ़ जाएगा, बट जो भी है भाई इनकी मार्केटिंग स्किल्स कह लो कुछ कह लो भाई, प्राइसिंग वगैरह इन्होंने बहुत अच्छी लॉन्च करी है। बट केरल की साइड ना भाई ये वाला जो टॉप मॉडल है ना ऑन रोड ना थर्टी लैक्स तक तो क्रॉस कर ही जाएगा। एंड इस वेरिएंट की प्राइसिंग की बात करें ना, ये एक्स शोरूम आपको पड़ेगा twenty three point nine lakhs rupees जो है इंट्रोडक्शनरी प्राइस। बाद में ना ये ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव तो हिट करेगा। तो ऑन रोड ना जैसे केरल की बात करें उधर तीस लाख प्लस तो जाएगी, क्योंकि उधर का आरटीओ वगैरह ज्यादा है। तो यार प्राइस ही तो है कार, देखो थर्टी लाख तो क्रॉस करेगी करेगी। एंड एक चीज मैं आपको बता देता हूँ, ये देखो फोर बाय फोर है तो इससे आपको पता चल गया होगा भाई डीजल कार है, बट ड्राइव मोड्स ना इसमें लिखे हुए ही नहीं है भाई, ये देख रहे हो आप, ड्राइव मोड्स कुछ मेंशन नहीं है। जैसे जो डीजल होती है ना उसमें ड्राइव मोड्स आते हैं, बट इससे आपको एक चीज और पता चल गई होगी भाई, जो है फोर बाय फोर scorpio n है ना डीजल में ही आती है, बट इधर ड्राइव मोड्स नहीं आएंगे जिप जैप जूम वाले। सो यस ये भी आप माइंड में जरूर रखना, कुछ नई चीज ही पता चली होगी आपको, मुझे भी अभी नई चीज ही पता चली है। तो फिलहाल तो ना इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें। मैं आप सबको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.